एडिलेड टेस्ट के पहले कैसी होगी पिच एडिलेड ओवल की, हम आकाश चोपड़ा से पूछते हैं जो एडिलेड पहुँच चुके हैं और पिच को काफी क्लोजली देख रहे हैं।
पहले टेस्ट मैच के लिए दोनों टीम्स तैयार हैं एडिलेड ओवल के इस खूबसूरत मैदान पर। ऑस्ट्रेलिया ने तो अपने 11 का ऐलान कर दिया, अपना जो उनके एक्चुअली दो वाइस कैप्टन है, तो एक वाइस कैप्टन को उन्होंने नहीं खिलाया है, जिसकी वजह है कि अब बैटिंग पे थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। और भारतीय टीम का भी वही हाल है, बारह अनाउंस किए जिसमें से सात बल्लेबाज हैं, तो फिर आप समझ सकते हैं कि छः बैट्समैन के साथ भारत यहाँ खेलने के लिए उतरेगा। तो पिच से क्या उम्मीद की जा सकती है? ये ड्रॉप इन पिच, और पहले एडिलेड में ड्रॉप इन पिच नहीं हुआ करती थी तो बैटिंग के लिए बहुत सपाट होती थी, लेकिन इस ड्रॉप इन पिच में अब घास थोड़ी सी ज़्यादा है। यहाँ के क्यूरेटर ने भी बताया कि leading up to the test match, क्योंकि गर्मी की बहुत उम्मीद है, first day will be 39 degrees, बहुत गर्म रहेगा, तो घास ज़्यादा छोड़ी है, थोड़ा सा मॉइस्चर ज़्यादा छोड़ा है। और ड्रॉप इन पिच की एक और ख़ास बात होती है कि ना वेयर एंड टेयर ज़्यादा नहीं होता, जिस तरह से शुरू होती है अमूमन उसी तरह से समाप्त होती है। बहुत ज़्यादा बड़े ना तो क्रैक्स बनते हैं ना वो भूरा हो जाती है मिट्टी, तो फिर आप उम्मीद कर सकते हैं कि बल्ले पे गेंद अच्छा आएगा। इस पिच का जो रीसेंट इतिहास ये बताता है कि फास्ट बॉलर्स को शुरुआत में मदद मिली है, पहले से काफ़ी ज़्यादा मिली है जब से इस पिच को ड्रॉप इन पिच बनाया गया है।
एडिलेड टेस्ट के पहले बात करते हैं अजित आगरकर के साथ ESPNcricinfo मैचडे पर, और तीन सवाल हम अजीत के साथ करेंगे। हम प्रीव्यू कर रहे हैं इस टेस्ट मैच का, और सबसे पहला सवाल यह है कि भाई ईशांत शर्मा क्यों और उमेश यादव क्यों नहीं? आंकड़े कुछ अलग ही नजरिया डालते हैं इस मुताब इस मुद्दे पर। दूसरा सवाल यह होगा कि ऐसी क्या चीज़ होगी जो इंडियन पेसर्स को करनी ही होगी अगर एडिलेड में सफलता प्राप्त करनी होगी। और आखिर में तीसरा सवाल कि एडिलेड के लाइन पर भाई कैसे करे काबू भारतीय बल्लेबाज। और अजीत, सबसे पहले इन तीन सवालों से पहले मैं पहले प्लेइंग 12 की पुष्टि करूंगा जो भारतीय टीम ने अनाउंस कर दी है, और आपसे पूछते हैं फिर कि भाई क्या रोहित शर्मा के लिए जगह बनेगी या हनुमा विहारी के लिए?
देखिए, जब भी रोहित शर्मा का नाम आता है हमें पता है उनके पास टैलेंट कितना है। अभी तक बात कर रहे हैं उनके टैलेंट की, पोटेंशियल की, आ, लेकिन उनका टेस्ट करियर थोड़ा सा पैची रहा है। आ, और हनुमा विहारी जो पिछला टेस्ट खेले थे, जो आखिरी टेस्ट था इंग्लैंड में, उसमें उन्होंने 50 बनाए थे, तो थोड़ा सा उनके लिए अनफेयर होगा अगर आप उनको बाहर छोड़ दें रोहित शर्मा के लिए। शायद कप्तान को रोहित शर्मा पे भरोसा ज़्यादा हो, लेकिन अगर मेरा ओपिनियन है कि हनुमा विहारी को मौका ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि जो भी उन, उनको मौका दिया गया था एंडरसन और ब्रॉड के खिलाफ उन्होंने अर्धशतक उधर किया था ओवल पे, तो थोड़ा जैसे मैंने कहा कि अनफेयर होगा अगर पहले ही टेस्ट में उनको बाहर रोहित शर्मा के लिए लगे, अगर रोहित शर्मा को उनके आगे खिलाए। लेकिन रोहित शर्मा को बा, बा, बारह में इंक्लूड किया है। इससे पता चलता है कि इस वक्त टीम मैनेजमेंट थोड़ा सा अनडिसाइडेड है कि किसको खिलाए।
चलिए एक बार नज़र डाली देते हैं ट्वेल्व मैन लिस्ट की जो भारत, भारतीय टीम ने अनाउंस की थी और ये है टीम जो हनुमा विहारी रोहित शर्मा के बीच एक्स्ट्रा बल्लेबाज किसे चुना जाएगा उसका फैसला टेस्ट के पहले ही होगा। और अगर पेसर्स की बात करें जी तो भुवनेश्वर कुमार के लिए तो जगह नहीं है, लेकिन ईशांत शर्मा और मोहम्मद शमी जसप्रीत बुमराह के साथ पेस अटैक लीड करेंगे। तो सवाल पहला वाला हमारा यही है कि भाई ईशांत शर्मा तो खेलेंगे ही और सबसे अनुभवी फास्ट बॉलर है भारत भारत के लिए, लेकिन हम क्यों कह रहे हैं कि भाई उमेश यादव को शायद ईशांत शर्मा के आगे खिलाना चाहिए था भारत को, क्योंकि अगर आंकड़ों पर अगर हम नज़र डालें तो उमेश यादव जो है ऑस्ट्रेलिया में, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट मैच में 25 विकेट निकाल चुके हैं 12 पारियों में, और वहाँ ईशांत शर्मा 20 विकेट निकाल चुके हैं 17 पारियों में। अभी औसत उमेश यादव का 44 के आसपास और ईशांत शर्मा का लेकिन बासठ के आसपास है। तो अजीत, सवाल यह है कि भाई ईशांत शर्मा कौन से गेंदबाज होंगे, वो जो चार साल पहले ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी स्ट्रगल कर चुके हैं या फिर वो जो इंग्लैंड में काफ़ी उन्होंने बेहतरीन बॉलिंग की?
देखिए, एक्सपीरियंस है, आप बेहतर होते जाते हैं। अब पता नहीं इस सीरीज़ में कैसे होंगे। इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका में बहुत पिच पिच में बहुत मदद थी, शायद ऑस्ट्रेलिया में उतनी ना हो, जब कुकबुरा बॉल पुराना होता है तो और भी कम मदद मिलती है गेंदबाजों को। इसलिए मुझे लगता है ईशांत शर्मा, ये बैलेंस एक अटैक में हो जाता है। जैसे शमी आपके थोड़े अटैकिंग बॉलर हो जाते हैं, बुमराह अटैक करते हैं, अगर आप उमेश को भी खिलाए तो थोड़ा सा सेमनेस हो जाता है बॉलिंग अटैक में। इसलिए ईशांत शर्मा आ, अच्छा डिसीजन है उनको खिलाना, क्योंकि लंबे कद के हैं, कंट्रोल रख सकते हैं गेम में। अगर अगर आप आप ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन अच्छा स्टार्ट मिले या कोई पार्टनरशिप हो, तो पहले भी उन्होंने करियर में ये बहुत किया है। जब जहीर खान थे, दूसरे दूसरे एंड से अच्छा कंट्रोल रखते थे, रन नीचे रखते थे, तो हर एक का एक रोल होता है टीम में। और जैसे आपने पहले कहा कि अब एक्सपीरियंस से इस सीरीज़ में उन्होंने बेहतर करना उनका ज़रूरी है, क्योंकि अब ऑस्ट्रेलिया में दो या तीन टूर कर चुके हैं, कंडीशंस बिल्कुल पता है और अच्छे फॉर्म में थे इंग्लैंड में। तो भारत चाहेगी अब विकेट्स भी ज़्यादा ले, लेकिन एक बैलेंस लाते हैं अटैक को। उमेश का के आंकड़े अच्छे हो, लेकिन अगर उमेश को खिलाते हैं तो कभी-कभी तीन गेंदबाज एक तरीके के हो जाते हैं ग्यारह में, और ईशांत कुछ अलग लाते हैं इस अटैक के लिए, तो ये अच्छा डिसीजन है।
चलिए कुछ और आंकड़ों पे अगर हम नज़र डालें तो 2018 में भारतीय तेज़ गेंदबाजों ने कैसा प्रदर्शन किया है, और मान लेते हैं कि साउथ अफ्रीका में और इंग्लैंड में तेज़ गेंदबाजों के लिए काफ़ी अच्छी कंडीशंस थी, लेकिन फिर भी मोहम्मद शमी की औसत बढ़िया 33 विकेट ले चुके हैं भारतीय तेज़ गेंदबाज। ईशांत शर्मा 30 विकेट ले, ले चुके हैं, 21 की औसत से, और जसप्रीत बुमराह जिनका टेस्ट करियर बहुत ही बढ़िया शुरू हुआ है, और उमेश यादव चौथे नंबर पर, लेकिन औसत केवल 16 है और वेस्ट इंडीज़ के सामने हाल ही में उन्होंने बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी की थी। भुवनेश्वर कुमार की तो हम बात ही नहीं कर रहे, लेकिन ये आप समझ सकते हैं कि शायद इस टेस्ट के लिए शुरुआत के लिए भारत ने सबसे बड़े सबसे अच्छे तीन गेंदबाज को चुना है।
बिल्कुल, जैसे मैंने कहा कि बैलेंस अटैक पे होना ज़रूरी है। अश्विन में अच्छी बात है कि अश्विन जो आ, शायद जडेजा ने आखिरी टेस्ट में अच्छा किया हो इंग्लैंड में, लेकिन अश्विन बेहतर स्पिनर है जडेजा से, तो वो भी एक अच्छा डिसीजन है। तो बैलेंस चाहिए आपको अटैक में, आप चार गेंदबाजों से खेल रहे तो भुवनेश्वर कुमार ऑस्ट्रेलिया में मैं नहीं समझता, अगर बहुत ही घास रखी हुई है पिच पे, नमी है, तो शायद भुवनेश्वर कुमार का कोई रोल हो, नहीं तो कुकबुरा ज़्यादा स्विंग नहीं करता, पहले 10 या 12 ओवरों के बाद मुश्किल हो जाता है। तो जिसके पास, जिसके स्ट्रेंथ सिर्फ स्विंग है, उसके लिए शायद थोड़ा सा मुश्किल हो जाए बीच में गेंदबाजी करने। तो ये अटैक बिल्कुल बैलेंस्ड है और पहली टेस्ट शुरू करने के लिए ये तीन तेज़ गेंदबाज इस कंडीशंस के लिए बिल्कुल सूटेड है।
चलिए दूसरा सवाल हम आपसे ये करें कि वो एक ऐसी चीज़ क्या है जो भारतीय तेज़ गेंदबाजों को करनी ही होगी अगर इस एडिलेड टेस्ट में सफलता है उन्हें प्राप्त करनी हो। और अभी तो आप हाल ही में इकतालीस के हुए, लेकिन हम आपकी आपकी थोड़ी स्टोरी हम वापस जाएंगे पंद्रह साल पहले 2003 में 26 वर्ष के अजित आगरकर ने बहुत ही शानदार गेंदबाजी की इसी मैदान में। तो एडिलेड में अगर आपके लेंथ्स की हम बात करें, क्योंकि भारतीय तेज़ गेंदबाजों को सही लेंथ पकड़नी पड़ेगी और वो जल्दी करनी पड़ेगी कुकाबुरा बॉल के साथ, तो अगर वो देखा जाए तो आपकी नंबर्स हमने निकाले अजीत उस पारी में जब आपने छः विकेटें निकाली और भारत को जीत के मुकाम पर आप ले आए, तो आप ज़्यादातर गुड लेंथ या शॉर्ट ऑफ अ लेंथ गेंदबाजी आपने की, बाउंसर का कभी कभी आपने प्रयोग किया और वहां से भी आपने एक विकेट ली, तो क्या लेंथ होगी भारतीय तेज गेंदबाजों के लिए आपकी राय में?
देखिए, हर एक गेंदबाज की अलग लेंथ होती है। जैसे ईशांत की जो लेंथ होगी, लंबे कद के लंबे कद के गेंदबाजों को इतना आसान नहीं होता बॉल ऊपर पिच करना, लेकिन उनको करना ज़रूरी है। आई थिंक उनके करियर में इम्प्रूवमेंट उनकी होती गई है जब उनकी लेंथ थोड़ी सी आगे हुई है। जब आप पिच आगे करते हो लेंथ, ऑस्ट्रेलिया में बाउंस मिलता है पिच से, नेचुरल बाउंस मिलता है, तो आपको छोटी गेंद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जितना आगे करोगे, आगे आगे की लेंथ से बॉल बॉल में ज़्यादा ज़्यादा उछाल मिलती है। तो वहाँ से आपको अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो ऑस्ट्रेलिया में कॉट बिहाइंड या स्लिप में बहुत बल्लेबाज आउट होते हैं क्योंकि एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। तो लेंथ आगे होनी ज़रूरी है। अब आगे लेंथ का मतलब ईशांत शर्मा की लेंथ अलग होगी, शमी की अलग होगी और बुमराह की अलग होगी। वो आप जितने जल्दी गेंदबाज पता पता लगे कि आपकी लेंथ क्या है, इसलिए प्रैक्टिस गेम्स कभी-कभी बिल्कुल इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि तब आपको पता चलता है कि कंडीशंस क्या है। क्योंकि यहाँ बॉल, नई बॉल ज़रूर स्विंग होगी तो उसका ज़रूर फ़ायदा उठाना ज़रूरी है।
भारतीय गेंदबाजों को। लेकिन जब गेंद पुरानी होती है और शायद एक पार्टनरशिप हो, तब कौन सी लेंथ करनी चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा अगर भारत को प्रेशर बनाना है पूरे पूरे इनिंग में। तो टॉप ऑफ ऑफ स्टंप हम बोलते हैं, बिल्कुल सीधी सी बात है, लेकिन वो top of off stump Shami की लेंथ अलग होगी, बुमराह की अलग होगी और ईशांत की, लेकिन वो लेंथ जानना बहुत ज़रूरी है और अगर आप वो करते हो तो ऑस्ट्रेलियन पिचेस पे आपको ज़रूर फ़ायदा हो सकता है।
चलिए आखिरी सवाल आपसे ये है कि भाई नेथन लायन पर कैसे करे काबू, क्योंकि एडिलेड की तो ये शेर ही है। अगर आंकड़ों पे नजर डाले ऑस्ट्रेलियन ऑफ स्पिनर की तो सैंतीस विकेट निकाल चुके हैं केवल सात मैच में, और 2014 में भी जब भारत का सामना नेथन लायन से हुआ था तो वही बॉलर हावी पड़े थे भारत पे। तो एक तरफ बता रहे कि भाई कमिंस, स्टार्क और हेजलवुड से काफ़ी बड़ी काफ़ी बड़ी टेस्ट होगी, इम्तिहान होगा भारत का जीत, लेकिन नेथन लायन को भी अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल नहीं, क्योंकि 300 विकेट ले चुके हैं टेस्ट cricket पे। जो भी 300 विकेट लेता है उसको अंडर एस्टिमेट करोगे तो आप बिल्कुल गलती करोगे। और मुझे नहीं लगता भारत के बल्लेबाज उनको खेल चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया में पहले विराट कोहली भी उनको खेल चुके हैं, उनको अंडर एस्टिमेट कर रहे होंगे, क्योंकि जो भारत की पिचेस होती है और जो ऑस्ट्रेलिया में होती है उनमें फ़र्क होता है। कुकाबुरा बॉल से अच्छी गेंद करते हैं, बॉल उनका बहुत ड्रिफ्ट होता है। जब ड्रिफ्ट होता है बॉल तो आप अलग लाइन खेलते हो बल्लेबाज हो तब। और भारत भारतीय कंडीशंस में हम जब यहाँ खेलते हैं तो आप बैकफुट पे बहुत ज़्यादा खेल सकते हो। ऑस्ट्रेलिया में थोड़ा बॉल तेज़ आता है पिच से, तो वो खेलना कभी-कभी बल्लेबाज को मुश्किल होता है, तो वो जज करना होगा, लेकिन उन पे प्रेशर डालना ज़रूरी होगा भारतीय बल्लेबाजों को। जो बॉल है रन बनाने के लिए उन पे रन बनाना ज़रूरी होगा, क्योंकि अगर नेथन लायन अच्छी गेंदबाजी करते हैं एक तरफ से, फिर वो तीन तेज़ गेंदबाज उनके रोटेट कर सकते हैं दूसरे दूसरे एंड से और फ्रेश रहते। तो भारत को नेथन लायन पे प्रेशर डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी ख़राब गेंद डाले उसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए, तो प्रेशर उन पे भी बना रहेगा। लेकिन ऑस्ट्रेलियन कंडीशंस में नेथन लायन एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
चलिए एक नज़र आखिरी में डालते हैं अब ऑस्ट्रेलियन प्लेइंग 11 पर, और इसमें अनुभवी की थोड़ी कमी तो होगी क्योंकि डेविड वार्नर और स्टीव स्मिथ तो हमें पता है कि नहीं है इस सीरीज़ में और अपने सस्पेंशन को सर्व कर रहे हैं, लेकिन मार्कस हैरिस जो शेफील्ड शील्ड में काफ़ी रन बना चुके हैं उन्हें डेब्यू डेब्यू का मौका मिलेगा एरन फिंच के साथ। उस्मान ख्वाजा तीन पे उनकी वापसी हो रही है और काफ़ी उम्मीदें उस्मान ख्वाजा पर। शॉन मार्श, पीटर हैंड्सकम की भी वापसी हुई है जी, तो एक्स्ट्रा बल्लेबाज खेल रहे हैं ट्रेविस हेड के साथ ऑस्ट्रेलिया, और ऑलराउंडर मिचेल मार्श के लिए जगह नहीं है। टिम पेन कप्तान और keeper, Pat Cummins, Mitchell Starc, Nathan Lyon और जॉश हेजलवुड उनकी आप कह सकते हैं कि फर्स्ट चॉइस सीम अटैक और स्पिन अटैक बिल्कुल साथ में है। तो इस टीम को देख के क्या भारत की उम्मीद है कि भाई इस बैटिंग में कुछ ऐसे वीकनेसेस ज़रूर हो सकते हैं?
आई थिंक बहुत वीकनेसेस है, लेकिन uh, याद रखना चाहिए कि अपने uh, अपने कंडीशंस में खेल रहे uh, इनका आदत है इन पिचेस पे खेलने की, तो ज़रूर बेहतर होंगे जब यूएई में खेले थे या भारत में आते या श्रीलंका में जाते, उनसे ऑब्वियसली उनके पास कॉन्फिडेंस ज़्यादा होगा इन कंडीशंस में खेलने के लिए। पेपर पे लगता है ये वीक बैटिंग लाइनअप है और दोनों टीमों दोनों टीमों की साइकी आपको पता चलती है थोड़ी कि एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज खिलाया, क्योंकि पहले टेस्ट में इंश्योरेंस है, दोनों का प्रॉब्लम बल्लेबाजी रहा है हाल ही में। तो भारत के लिए इससे अच्छा मौका मुझे नहीं लगता हिस्ट्री में कभी होगा कि ऑस्ट्रेलिया को हराने का ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन अच्छा अच्छी cricket खेलनी होगी क्योंकि ये ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन शायद ही उनके पास उतना एक्सपीरियंस ना हो, लेकिन होम कंडीशंस में खेल रहे हैं तो उनका परफॉर्मेंस ज़रूर बेहतर होगा, तो इंडिया को बहुत अच्छा खेलना होगा।
चलिए धन्यवाद अजीत हमारे साथ जुड़ने के लिए। फिर बात करेंगे पहले दिन के हाल के बाद, देखते हैं कहाँ भारत और कहाँ ऑस्ट्रेलिया होती है। तब तक के लिए धन्यवाद।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन यानी इस घंटी पर क्लिक कीजिए।